कुछ भी नहीं है ये जहां दू है तो है इसमें जिना लाला जी ने के लगाया के लगा के मुपिश्काया मुपिश्का के जदम बढ़ाया लाला जी किरे दडाम इंस्टाग्राम एक एसा प्लेटफर्म जहां पर ट्रेन नहीं आती यहां पर आते हैं नए नए टैलेंट अलाला अरितिका तुमीशी में धूला धूला मैं थोड़ा अपना काम कंप्लीट कर लेती हूं अलाला और भाई ऐसे ऐसे टैलेंट आते हैं जिनको देखने के बाद छोड़ दोगे खाना और भाई जो बच्चे कुछ से कच्छे भी नहीं पहन पाते ना वो लोग भी रिल्स प्रेक्टिंग कर रहे हैं लोगों की बूटी और आओ इन लोगों की मिलके बनाते हैं बूटी अलालालालालाला ये तु क्या बोल रहा है भाई भाई सब आदे घंटे तो मैं शौच में लगाता हूँ और इस बंदे ने आदे सेकंड में सोच लिया कि जहर दे के मार देंगे और जहर तो इन लोग के घर में आसे रखे रहता है जैसे हम लोग के घर में पार ले बिस्कुट इस पानी में जहर मिला देती हूँ जैसे ही सवतेला बेटा आफिस से आएगा पानी पीएगा मर जाएगा इस पानी में मैं जहर मिला दो, जैसे हो आफिस से आएंगे, जैसे हो आएंगे, पानी मैं पिला दूँगे, और सारी संपत्ती की मालकून मैं हजाओं. अच्छा. बाबा सुना. क्या है? बाबा मुझे सारा भ्यू कि, ये तुरा से दातलिये. भाई, मैं सच बता रहा हूँ, इस बच्चे में कुछ ग्लिच है, इसका पिंग हमेशा हाई रहता है. भाई, इस बच्चे का ना, पहले इंटरनेट कर्णिशन ठीक करो, और ये जो आटो ट्यून में बोलता है ना, उसे भी थोड़ा कम करो. अच्छा, आप लोगों ने एक चीज़ नोटिस की, ये बंदा जबी भी सोचता है ना, तो ऐसे कर लेता है. इस मन्हूस को पैसे चाहिए. इसका मतलब समझे दया, इसका मतलब ये है कि ये हमें बताना चाह रहा है कि अभी मैं सोच रहा हूँ. भाई, तो कुछ भी कर ले, ये एक्टिंग हमारे हां मानी ही नहीं जाएगी. अरे, ये क्या कर रहा है? अरे, तु पागल हो गया है, पूरे सरी सिंदूर पत रहा है. पापा, मैं कहां कि अंटी जी बस गया था. तो आगे की कहानी मैं बता देता हूँ यार, इसकी आवाद सुनके मेरे दिमाग में सराउंडिंग हो रही है. तो ये एक अंटी जी के पा अरे, मेरा बेटा मुझे इतना प्यार करता है. मैं इसे मारने चला था. बेटा मुझे माप कर दू. और आप हमें माप कर दीजिये. मतलब घंटा बड़ सा पता नहीं क्या जिखाये जा रहे हैं. पानी में जहर में पानी मिला देता हूँ. और भाई, आज कल के बच्चे ज अगर तुछ में दम है तो उसे पा कर दिखा लेकिन उसकी तो शादी हो गई कहां से पाऊं और एंजल रहा रिप्लाई नहीं करती अब तो मैं अपमें दम का सिर्फ दमालू बनाऊंगा भाई किस ने इसके फ्रूटी छीन लिये प्लीज वापिस कर दो इसको किसमत की एक कमाल की बात है कि आजकल वो बुरे लोगों के साथ है बजाओ मैं रो या किसमत की एक कमाल की बात है वो पलड़ती जरूर है लेकिन मेहनत की दम पर पलड़ती है अरे बस करिये प्रभू आप जब बड़े हो जाएंगे ना तब आपो समझाएगा कि लाइफ में कभी-कभी ऐसे सिच्वेशन आ जाती है ना कि हम कन्फ्यूज हो जाते हैं कि हमें पाद आ रही है कि पॉट्टी फिर हम थोड़ा सा पाद के देखते हैं फिर लगता है कहीं पॉट्टी ना निकल जाए उसके बाद हम लोग जाते हैं टॉलेट में करने फिर वहां करते हैं जो भी करना हो चुकी है जिसे देखो वही मोटिवेशन दिये जा रहा है अ बस आज के लिए इतना ही वीडियो पसंद आए लाइक करो नहीं पसंद आया तो भी लाइक करो क्योंकि आप डिस्लाइक माना है नहीं जाते हैं इस्ट्राग्रम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स मान करतो फॉलोव है चलो मिलता और तक के लिए बाई-बाई